very very good evening my dear friends मैं आपका दोस्त डॉक्टर संदीब वियोगी आप सबों का अपने यूट्यूब चैनल एक जाम फाइटर नमबर वन पे पुना एक बार हार दिख हार दिख स्वागत करता हूं दोस्तों आज 17 जनुवरी 2022 है और आज का टॉनिक आपके लिए रेडी है रेडी हो गय आज का टॉनिक 440 बोल्ट के साथ 440 बोल्ट का डोज डिली करेंटर फिर्स मल्टिपल च्वाइस कोस्चन के रूप में आपके सामने रेडी है यह बिल्कुल टी ट्वेंटी फॉर्मेट में होका दोस्तों ठारने का कोई मौका ने बिल्कुल फास्ट एकदम फास्ट तरीक चैनल में अभी आये हैं अभी जूड़े हैं तो बिल्कुल नए जो भी स्टुडेंट है उसे में आग रख करना चाहूंगा आप प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को फ्रेश करें ताकि आपको डेली टैन मल्टिपल च्वाइस करेंट एफेर्स मिल सके और एक्जाम में आप धूम मचा दे आग लगा दें ओके तो बढ़ते हैं क्यों तो आज का पहला टी टैन आपका सुरू हो गया है तो टी टैन की पहली गैंद यह है कि पहला हाल ही में ब्रमौस मिसाइल का भारतिय नोसेना कि किस जहाज से सफलता पुरुक टेस्ट फायर क इसका डिसकस्टन हम लोग पिछले कल भी किये हुए थे पिछला जो हमारा क्रेंट फस एमसी क्यू था उसमें भी ब्रमौस मिसाइल आज की समय में काफी इंपोर्टेंट यह कोश्चन बन रहा है ब्रमौस मिसाइल से समंदित तो ब्रमौस मिसाइल का भारतिय नोसेना के द लुए लिए नोसेना के लिए नोसेनिक जो रहते हैं इसे यूद्पोत का वह युजश प्रयोक करते हैं एकुली ब्रमौस का तीन फ्रमिट है पहला वह हवा से हवा में भी फैर करती है बतलब उसको लडाकों जो विमान होते हैं हमारे जो लडाकों जैसे कि अभी हलिमें वहारा रफेल से चोड़ा है जमीन से भी ब्रमोर्वस को दाग आजा सकता है और सब्सकार वर्जन है उसका जल्पोत है उनसे भी दागा जा सकता है तो हाली में उसका टेस्ट फाईर किया गया है ऐनस विशाखा पत्नम से नम भर सर तो इसे याद रखेंगे दोस्तों बढ़ते हैं अगले questions keyword और अप सामने кон Sutton हाले में भारतिया सेना दिवस किस दिन मनाया गया यहां पर nom सेना है लेकिन नो सेना आपने पड़िए इसे सिर्फ सेना पड़िए सेना दिवस हाले में भारतिया सेना दिवस दिन मनाया गया तो भारतिय सेना दिवस हाली में पंदर जनवरी को मनाये गया इसे याद रखेंगे चलते हैं अगले कुश्चन की वोग में कुन्ब-लांभी गाउं जो भारत का पहला सेनेटरी नैपकिन मुक्त हाली में बन गया है कुम्बलांबी गाउं जो की हाली में भारत का पहला सेनेटरी नेपकिन मुक्त गाउं बन गया है सेनेटरी नेपकिन मुक्त गाउं बन गया है कुम्बलांबी ये हमारा किस राज में है आपसे पूचा जा रहा है कुम्बलांबी किस गाउं में है जो पहला सेनेटरी नैपकीन मुक्त गाउं बन गया है तो इसका राइट एंसर होगा दोस्तों कुम्बलांबी केरल में है कुम्बलांबी केरल में है बहुत important question है ये Question number 4 Question number 4 हाली में हमारे प्रधान मंतरी स्री नरेंद्र मोदी जी ने किस दिन को start-up दिवस के रूप में मनाने की घोसना किये Start-up दिवस के मनाने की घोसना किस दिन की गई है तो start-up एक लिए क्या होता है कि अगर आप कोई उद्यम start करने के लिए जैसे मोदी सरकार का बहुत ही महत्तवकांची योजना थी start-up इंडिया उसके तर्थ क्या किया जाता है कि अगर आपको अपना उद्यम अपना रोजगार शुरू करना चाहते हैं तो सरकार उसमें आपको फ्रोथसाहन देगी सरकार आपकी मदद करेगी बैंक से रिन वगड़े भी आप ले सकते हैं तो मोधी सरकार का जानते हैं आप लोग का म का कि माद्यम से अपने उद्यम आरम करें और मोदी जी से रोजगार नहीं मांगें मोदी जी को टेंशन फिरी घुमने दिया जाए बिरेश ओके तो इस्टार्ट अफ दियस मनाने का घुशना कब किया है तो 16 जन्वरी अब परते एक साल 16 जन्वरी को आप इस्टार्ट अफ दि जारी किया है किस मंत्री के दोरा तो सिंपल सा बात है दोस्तों इंडिया स्टफ फोरेश्ट रिपोर्ट यह फोरेस्ट है मतलब फोरेश्ट मिश्वण यह बिल्कुल ही वन ये पर יवंग परियारन मंत्रयक्त क्या आप च्प्यारं मंत्री यादा हो जीए चेह इसका है बह चटे नमर कोश्चन में वर्ड बैंक ने चालू वित्वर्स में भारत की आर्थिक वर्दिदर का अनुमान कितने परतिसत लगाया है तो जैसा कि कल के करेंट एपरस में हम लोगों ने वर्ड बैंक के जगे किसका देखा था UN United Nation ने कितना अनुमान लगाया है लेकिन आज हम हम लोग देख रहने डेख रहे हैं वर्ड बैंक ने कितना रहने वाल यह अनुमान लगाया किसने वर्ड बैंक ने यह राएट एंसर है दोस्तों 8.3% number B is right answer जबकि अगर UN रहेगा पिछले क्लास में हम लोग देखे थे कल ही UN ने इसे कितना किया है UN ने 6.5% किया था तो याद रखेंगे confusion नहीं होना है बिल्कुल दोस्तों चलिए अगले question की और question number 7 बहुत ही अच्छा decision है किस राज सरकार ने करमचार hull का retirement age उनका Do Kaisa कर दिया है तो यह हमारा राज कोई और नहीं दोस्तों यह आन्दरप्रदेश है आन्दरप्रदेश की सरकार ने करमचारि स्चार Drama हमें रुकना नहीं है आगे बढ़ते रहना है क्योंकि यह T10 है दोस्तों T20 भी नहीं है एक यहां पर आपको इसको कहते हैं डिफेंस करने का मुखा नहीं मिलेगा हर बॉल पर आपको चोके चकर लगाने हैं और हम लोग चोके चकर लगाने में कापी तेज हो चुके हैं और आ सक्ती मंत्राले द्वारा किस राजी को पहला स्थान प्राप्त हुआ है राज उत्तर प्रदेस ने हडप लिया है और पहला अस्थान उत्तर प्रदेस को मिले है योगी आदितनात्य जी का योगी चीन के बीच जो वर्स 2020 में कुल कितने अरफ डॉलर का दिवपक्षे वयपार हुआ भारत और चीन के बीच 2020 में कितने अरफ डॉलर का दिवपक्षे वयपार हुआ मतलब दोनों देशों के बीच जो भी वयपार हुआ पूरे साल में 2020 में वो कुल कितने अरफ डॉलर का रहा यह दोस्तों इसका right answer है याद रखेंगे बहुत important 125.66 और डॉलर यह भारत का दुविपक्षी व्यपार सबसे ज़्यादा है किसी भी देश के तुल नामें तो भारत सबसे बड़ा भारत का सबसे बड़ा दुविपक्षी व्यपार में साज़िदार कौन है चीन और भारत का है लेकिन यह भारत के नजरी से बिल्कुल अच्छा नहीं है क्योंकि भारत का व्यपार संतुलन यहां पर भारत के विपरीत है प्रतिकूल है इससे ज्यादा से ज्यादा चीन को फायदा हो रहा है भारत समझी रेसियों अगर देखा जा 30 और 70 के रेसियों में 70% चीन है 30 मे भारत है तो ये भारत के दिषटिकों से अच्छा नहीं और ये लेकिन चीन के दिषटिकों से बहुत ही फायरेमन है चीन हमारे हर तरह के मार्केट में चांग यह लिए ये जो दूपक्षे वेपार है काफी बड़ा है लेकिन हमें खुश होने के जरूत नहीं है इस पी हमें चिंतन करने के जरूत है दूपक्षे वेपार में भारत का संतुलन मजबूत हो इस दिसा में हमारी सरकार को काम करना चाहिए चलिए अंतिम गैन तस्वे ओबर की अंतिम में आ सकता है हाल ही में किस राज्जी में मैना गुरी मैना गुरी एक जगह है मैना गुरी के पास गुवाहटी विकानेर एक्सप्रेस पट्री से उतरने के करने पांच विक्ति की मौत और कई घायल हो गए मतलब है जो गुवाहटी विकानेर एक्सप्रेस ट्रेन है वो परट्री से उतर गई दुर्गटना गरस्त हो गई और वो जगती मैना गुरी आपसे पूछा जा रहा है वो किस राज से समंदित अस्थान है तो यह हमारा पस्चिम बंगाल में है पस्चिम बंगाल से समंदित हैं तो यह थे आज के दस एक्जाम फाइटर नंबर वन के तरफ आपको एक्जाम के बहतरीन तयारी के लिए दस मल्टिपल च्वाइस कोस्चन मिलेंगे और अगर नए है तो हमाई चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे लाइक करें शेयर करें और फिर कल इसी तरह इवनिंग में मिलेंगे 18 जनूरी 2022 के टोनिक को लेकर आपको 440 वोल्ट के साथ ओके बाइबाय गुड़नाय सुब्रातरी